Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए Share Market की अगली चाल काफी इंपॉर्टेंट। आज का दिन काफी इंपॉर्टेंट था क्योंकि आज एक्सपायरी थी, मंथली एक्सपायरी थी। अब Share Market की अगली रणनीति जो है अगले महीने के हिसाब से बनेगी। देखते हैं क्या कुछ हुआ आज की डेट में। कल की डेट में तो बड़ी गिरावट थी और आज गिरावट नहीं, मैं कहूंगा एक इंडिसीजन काइंड ऑफ कैंडल बनी है। अब इंपॉर्टेंट हो जाता है कल से आगे का दिन। तो अभी क्या कुछ चल रहा है, क्या कुछ आज मार्केट में हुआ और कहाँ पे ग्लोबल मार्केट्स अभी रिएक्ट कर रही हैं, सिंगापुर Nifty कहाँ पे, उन सारी बातों पर फोकस करते हैं छोटे से वीडियो में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और technical analysis अगर आपको सीखनी है तो आप ज्वाइन कीजिए membership, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। यहाँ पे आपको डिटेल में कि आप किस तरीके से चीजें एग्जीक्यूट कर सकते हो और आपकी अपनी क्या सोच आपको बनानी है, वो सारी चीजें आपको बताई गई ताकि आपको कभी किसी टिप की जरूरत ना पड़े। ये चीजें यहाँ पे आपको सिखाई गई है। और साथ के साथ प्रैक्टिस काफी इंपॉर्टेंट चीज है, प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी क्योंकि मार्केट में प्रैक्टिस के बिना अगर आप technical analysis पे जाओगे तो फिर नहीं होगी, आपको वही लर्निंग वही ऑब्जर्वेशन बनानी है। अब सीधे लेके चलता हूं आपको यूएस मार्केट की तरफ। सबसे पहले यूएस मार्केट के करंट स्टेटस क्या है, क्या हालात यूएस मार्केट में बने हुए हैं, जरा ध्यान से देखिए। Dow Jones कहाँ है, कहाँ पे Nasdaq है, ये सिचुएशन देखिए। अभी करंट सिचुएशन में Dow Jones को मैं देख पा रहा हूं बत्तीस पॉइंट की तेजी है, तो Nasdaq में ऑलमोस्ट बीस पॉइंट के आसपास की गिरावट देखने को मिली, तो ऑलमोस्ट फ्लैट सिचुएशन में इसको कहूंगा। और कल की डेट में गिरावट जरूर थी लेकिन एशियन मार्केट फ्लैट सिचुएशन में थी। और अब देखिए यूरोपियन मार्केट ने क्या हालात आज दिखाए। यूरोपियन मार्केट दिन में इंपॉर्टेंट होती है, सुबह सुबह आपके लिए एशियन मार्केट इंपॉर्टेंट होती है और शाम के टाइम पर जब आप देखते हो तो आपके लिए होती है यूरोपियन मार्केट, अमेरिकन मार्केट। अब ये देखिए यहाँ पे नेदरलैंड को अगर मैं देखूं तो 0.4% की यहाँ पे आप देख रहे हो कि तेजी देखने को मिली है। बेल्जियम को थोड़ा सा तेजी, जर्मनी भी हल्का सा पॉजिटिव है, यूरोस्टॉक्स हल्का सा पॉजिटिव है, फ्रांस भी पॉजिटिव है, इटली भी हल्का सा पॉजिटिव, मैं ज्यादा पॉजिटिव इनको नहीं कहूंगा। रशिया 2% नीचे गिरा है तो इटली 3% नीचे गिरा है। ऑल्दो उसके अलावा सारी मार्केट फ्लैट सिचुएशन में पॉजिटिव में पड़ी हुई है। और स्पेन में बड़ी गिरावट में इसको कहूंगा क्योंकि 3% की गिरावट है, रशिया में बड़ी गिरावट में इसको कहूंगा क्योंकि 2% की गिरावट है। तो ये आपने ओवरऑल देख ली यूरोपियन मार्केट। यूरोपियन मार्केट के साथ साथ एशियन मार्केट पर अगर आप नजर डालोगे तो आज की डेट में एशियन मार्केट में जापान के नीचे नीचे गिरा, स्ट्रेट टाइम्स आप देखिए डाउन पड़ा हुआ था, हैंगसेंग डाउन पड़ा हुआ था, सुबह के टाइम में ऑलमोस्ट फ्लैट सिचुएशन में थी ओपन होते हुए, लेकिन ओवरऑल ये डाउन ही देखने को मिल रही है। अब जरा देखिए यहाँ पे क्रूड ऑयल के प्राइसेस को। डब्ल्यूटीआई क्रूड 37 डॉलर के आसपास है तो ब्रेंट क्रूड 40 डॉलर के आसपास ट्रेड कर रहा है। Nifty, सिंगापुर Nifty काफी इंपॉर्टेंट है। जैसा कि कल की डेट में आपने देखा था कि किस तरीके से बिल्कुल पीक लेवल था 10,550 का, ये देख लीजिए आप 10,550 का। उस लेवल के बाद धीरे धीरे करके आज का जो बॉटम है दस हजार एक।
130 के आसपास का बॉटम इसने बनाया है। अभी Nifty काफी नीचे ट्रेड कर रही है। ये मान के चलिए कि जो ये रीजन है सीधे सीधे 400 पॉइंट की गिरावट के साथ ये ट्रेड कर रही है, 400 पॉइंट्स। बट अब सिचुएशन कैसी है वो Nifty के चार्ट में जाके देखेंगे। और उससे पहले अगर मैं आपको आज के कारोबार के बारे में कुछ दिखाना चाहता हूं, देखिए आज के कारोबार में अगर मैं देखूं तो सबसे ज्यादा पॉजिटिव, देखिए अभी तक आपने देखा होगा सबसे पहले Nifty का जो पहला मूवमेंट वाला लेग था वहां पे रिलायंस इंडस्ट्रीज का बहुत बड़ा रोल था, उसने अकेले मार्केट को हिला दिया था। सेकंड लेग, लेग अभी जो पिछले दो हफ्ते आपने देखा था उसमें काफी तेजी जो थी बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सेक्टर के शेयर्स में थी, लेकिन अभी आपने देखा होगा बीच में एफएमसीजी में गिरावट देखने को मिली। अब एफएमसीजी कहीं ना कहीं मुझे एक पॉजिटिविटी दिखाते हुए लग, लग रहा है आज की डेट में। ऑल्दो मैं ये कहूंगा कि मार्केट में ये एफएमसीजी का सेक्टर भी आपको जो है आ, आईटीसी की वजह से आज की डेट में चला। बाकी एरियाज आप देखो बिल्कुल फ्लैट पड़े थे, ओनली एफएमसीजी आपको थोड़ा पॉजिटिव देखने को मिल रहा होगा, बाकी ऑलमोस्ट मैं फ्लैट कहूंगा। और एफएमसीजी को जरा देखते हैं, देखिए मेजर रोल आईटीसी का ही था। ये देखिए आईटीसी के अगर शेयर्स को मैं देखूं यहाँ पे सीधे सीधे पांच साढ़े पांच परसेंट की तेजी। उसके अलावा गोदरेज इंडस्ट्रीज, हिंदुस्तान यूनिलीवर जैसे हम बात कर रहे थे 2140 का क्रिटिकल लेवल था वो पार हुआ, तो अभी भी ये अपसाइड है दिखा रहा है यहाँ पे। और आज के अगर आप टॉप शेयर्स की बात करो तो यहाँ पे भाई आईटीसी ही 30 पॉइंट का अकेला कंट्रीब्यूशन आईटीसी का है, फिर कोटक महिंद्रा बैंक, फिर Hindustan Unilever, Bajaj finance, ICICI bank, Hero MotoCorp, Bharti Airtel का बहुत कम कंट्रीब्यूशन, लेकिन मेजर कंट्रीब्यूशन जो है वो आईटीसी का अकेले है जिसने मार्केट को थोड़ा सा बचा के रखा। ऑल्दो नेगेटिव साइड में हमारे पास बहुत सारे हैं यहाँ पे HDFC, Reliance Industries, TCS, Asian Paint, सबका मिला जुला कंट्रीब्यूशन रहा। बट अब ये आपने ओवरऑल पिक्चर देख ली मार्केट की। अब मैं आपको देखे जाता हूं, देखिए Nifty के चार्ट के ऊपर थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं, जरा ध्यान दीजिए यहाँ पे Nifty के चार्ट को, काफी इंपॉर्टेंट लेवल। जैसे लास्ट मंथ की हमने बात की थी, मई की मंथ में इतनी लंबी जब लोअर शेडो देखने को मिलती है, यानी कि बाइंग प्रेशर देखने को मिलता है, और वो बाइंग प्रेशर आपने पूरे जून के महीने में देखा, जहां पे Nifty देखिए बिल्कुल बॉटम 7500 का था, वहां से जून जून के महीने में 10,500 के लेवल के आसपास जा चुकी है, 10,600 के लेवल पे नहीं गई। और यहाँ पे अब इंपॉर्टेंट पॉइंट जो वीकली के वीकली के चार्ट को आपको देखा होगा और पुरानी वीडियो जो हमने क्रिएट करी थी Nifty के ऊपर जो हम क्रिएट करते हैं उनमें आपने देखा कि इस एरिया को काफी क्रिटिकल हम बार बार कह रहे थे। क्यों इसको बार बार क्रिटिकल कह रहे थे? क्योंकि ये एरिया जो है वो बहुत ही खतरनाक एरिया है। यहाँ पे ये एरिया पार हो गया तो Nifty मुझे लगता है कि काफी तेजी पकड़ सकती है। उसके बाद ये एरिया देखिए 10,600 के लेवल पे हमारे पास 50 ईएमए वीकली बैठा है, 200 SMA वीकली हमारे पास ये जिस लाइन में भी 10,400 पे बैठा है। और उसके अलावा फिबोनाची का 61-62% का जो रिट्रेसमेंट होता है वो भी यहीं पे कहीं आता है 7500 के लेवल से। तो बहुत ही क्रिटिकल ये रेंज थी और वो रेंज अभी जो वीकली, अभी बस एक दिन बचा है वीकली का प्रोग्रेस का, ये मान के चलिए काफी स्ट्रेस्ड देखने को मिल रहा है। ये बड़ी लंबी अपर शेडो अभी ऑल्दो इन प्रोग्रेस है, कल की डेट काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली है, बट अगर इस तरीके से सिचुएशन रहेगी और ये कैंडल और डाउन नीचे को होती है तो फिर आपको एक इंडिसीजन के डाउन साइड की कैंडल ये देखने को मिलेगी, जो कि एक मैं कहूंगा एक ये मान के चलिए कि वीकली टाइम फ्रेम पे एक करेक्शन के लिए सिग्नल होगा।
बट अगर ओवरऑल अभी करंट सिचुएशन में देखा जाए Nifty के वीकली को हाई बनाया है, करेक्शन तेजी जरूर यहाँ तक गया देखिए, और जो रिक्वायरमेंट हम कह रहे थे कि एटलीस्ट यहाँ तक तो जाना चाहिए, गया। अब एक करेक्शन की रिक्वायरमेंट मुझे लग रही है, एक करेक्शन की रिक्वायरमेंट हो ज़्यादा डीप वाली ना हो, एटलीस्ट थोड़ा बहुत 9800 या फिर 10000 के लेवल पे भी होती है तो भी ज़्यादा बेटर सिचुएशन है। उसके बाद ये जाए ऊपर तो ये इन लेवल्स को धीरे धीरे पार कर सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट। अब इंपॉर्टेंट ये है कि कितने लेवल तक, कहां तक वो करेक्शन जाती है। अभी फिलहाल मैं आपको डेली टाइम फ्रेम पे लेके जाता हूं, उसमें समझाने की कोशिश करता हूं कि वहां पे क्या दिख रहा है। वहां पे जो सिचुएशन अभी डेली टाइम फ्रेम पे है वो कुछ इस तरीके से कि बड़ी कल की कैंडल जो है वो बियरिश एनगल्फिंग पैटर्न थी। एक मान के चले कि कल की कैंडल में उससे पहले की जो आपकी ये ब्लू कैंडल दिख रही है, बुलिश कैंडल, उसको पूरा का पूरा ढक दिया था इस बियरिश कैंडल ने। और आज की सिचुएशन ऑल्दो इनडिसीजन वाली कैंडल है, आप देखते हैं कि क्योंकि एक्सपायरी भी आज थी, लेकिन एक्सपायरी का लोग कल ही की डेट में जो है कवर कर चुके थे और आज जो है फिर भी एक पॉजिटिविटी, स्टिल मैं कहूंगा एक गैप डाउन जरूर ओपनिंग हुई थी, स्टिल एक पॉजिटिविटी देखने को मिली है। अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि अब सपोर्ट कहां पे लेगा। अगर ये करेक्शन कंटिन्यू होता है तो मुझे लगता है कि 10,000 के नियर कंसोलिडेशन, 10,000, 10,100 के नियर कंसोलिडेशन काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर इस रेंज में कंसोलिडेशन होती है तो बहुत ही अच्छी, बहुत ही पॉजिटिव बात मैं इसको मानूंगा। क्यों? क्योंकि ये हमारे पास 20 EMA वीकली डेली का है। अब आप देखिए बुलिश क्रॉस ऑलरेडी बन चुका है, ये आप देखिए प्राइस हल्का सा स्लिप हो चुका है, तेजी आई है। अब इसके नियर कंसोलिडेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है अगली तेजी के लिए। देखते हैं क्या कुछ होता है। और Nifty, Bank Nifty के ऊपर भी चलते हैं। अब हमने Bank Nifty का यहाँ पे भी डिटेल में स्टार्ट किया है, व्यूअर्स की यहाँ पे डिमांड थी। अब Bank Nifty के चार्ट को अगर आप देखोगे यहाँ पे Nifty Bank, ये देखिए अब आप Nifty Bank को मंथली से स्टार्ट करते हैं यहाँ पे, और ये देखिए Bank Nifty और Nifty के हालात कंप्लीटली डिफरेंट है। जहां पे आपने देखा पूरे के पूरे मई के महीने में Nifty ने बड़ी लंबी लोअर शेडो बना के आपको दी थी, बाइंग प्रेशर दिखाया था, लेकिन Bank Nifty ने बिल्कुल भी नहीं दिखाया ऐसा। यानी कि बैंक्स और फाइनेंशियल के शेयर्स जो है अभी भी कमजोर हालत में पड़े हुए हैं। इवन वीकली की अगर मैं बात करूं, आपको दिख रहा होगा कि शेयर्स भाग रहे हैं, बट पूरी की पूरी ओवरऑल सिचुएशन अगर आप यहां से देखते हो तो कमजोरी आपको दिखेगी। ये देखिए ये हाई बनाया था और इस हाई बनाने के बाद करेक्शन आया था, और करेक्शन देखिए ये जो लो, हायर लो है वो भी कितना देखिए ज्यादा ऊपर नहीं है, और फिर से यहाँ तेजी आई। और अभी के टाइम पे जहां पे Nifty इस लेवल को टच करके आई है, यानी कि वीकली पे अपने 50 ईएमए को टच करके आई, और Bank Nifty जो है 20 ईएमए से ही नीचे धकेला जा रहा है। और पूरी ओवरऑल मार्केट के लिए ये सिचुएशन जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट सिचुएशन जो आपको बता रहा हूँ कि बैंक जो है, बैंक और फाइनेंशियल के शेयर्स जो है वो 30% से ऊपर कंट्रीब्यूशन रखते हैं मार्केट में। यानी कि अगर इनकी हालत नहीं सुधरती है तो मार्केट का ऊपर जाना Nifty का थोड़ा सा टफ हो जाएगा। ऑल्दो इस वीक की कैंडल आप देख रहे हो कंप्लीटली इनडिसीजन की कैंडल बनती जा रही है, और मुझे लगता है कि हाँ ये मान के चलिए कि जो ये near to the breakout level था, एक फॉल्स ब्रेकआउट का इशारा होगा।
और या ये मार्केट नीचे आएगी। लेकिन अगर करेक्शन यहाँ पे आता है, ज्यादा नीचे नहीं, थोड़ा सा नीचे ट्वेंटी थाउजेंड के अराउंड, और फिर यहाँ पे ऊपर जो है रिकवरी होती है, तो that will be a big positive for bank Nifty. अब आप कहोगे ऐसे कैसे? देखिए near to the breakout level अगर कंसोलिडेशन आता है, चाहे वो ज्यादा नीचे ना आए, बट एक दो वीक अगर कंसोलिडेट यहाँ पे करता है तो बहुत ही अच्छी बात होती है और ब्रेकआउट के सक्सेसफुल होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। इस चीज को जरूर ध्यान दें। अब ये Bank Nifty के बारे में भी हमने बात की, यहाँ पे देखिए डेली टाइम फ्रेम पे भी अगर Bank Nifty को देखें तो क्या हालात वहां पे चल रहे हैं वो देखिए। कल की बड़ी कैंडल Nifty से ज्यादा बड़ी कैंडल थी, बट आज की डेट में थोड़ा पॉजिटिविटी जरूर देखने को मिल रही है और इवन कल के क्लोज से ऊपर आज का क्लोज है, तो ये that is a positive thing. अब ये बुलिश क्रॉस डेली पे बनने को जा रहा है। अब देखते हैं क्या कुछ सिचुएशन आने वाले टाइम पे बनती है। कल से आपका नया आ, जो है दिन स्टार्ट होगा, नया दिन इन द सेंस कि आपकी जो है अभी मंथली एक्सपायरी हो चुकी है, तो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर अब किस तरह इन्वेस्टर या ट्रेडर अपना मोमेंट रखते हैं। वाइंड अप करता हूँ यहाँ पे वीडियो को। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और technical analysis सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो membership ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। Thank you, thank you for watching the video.